जी सिक्स क्लास नेक्स्ट आपका चैप्टर है थर्ड that is force ठीक है? तो ये जो फोर्स का कंसेप्ट है, ये हमारी डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर्स क्या होती है? किसी चीज़ को धक्का देना, ठीक है? उसे धक्का देना या फिर खींचना। It is a push और पुल ऑफ एन ऑब्जेक्ट उसको आप क्या बोलते हो? फोर्स बोलते हो। जो भी फोर्स है, ये क्या करती है? कोई भी स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है, ठीक है? कोई भी एक जगह पे कोई आपका ऑब्जेक्ट पड़ा, ठीक है? उसकी ये डायरेक्शन चेंज कर सकती है, उसे मूव करवा सकती है। जैसे ये पेंसिल है, ठीक है? अगर मैं इसके ऊपर फोर्स लगाऊँगी, इसे धक्का दूँगी, तभी ये अपनी पोजीशन को चेंज कर पाएगी ना, ठीक है? अगर मैंने इसकी डायरेक्शन भी चेंज करनी है, तभी मुझे कोई ना कोई फोर्स लगानी पड़ेगी इसके ऊपर। अगर मैं इसे अपनी तरफ खींचूँगी, ठीक है, तो ये क्या क्या बोलते हो आप इसे पुल बोलते हो, अगर धक्का दूँगी तो पुश करना बोलते हो, ठीक है। और जैसे रबड़ की बॉल ले लो, रबड़ की बॉल ले लो, जैसे आप उसे सिंपल ये रबड़ ले लो, ठीक है, रबड़ की बॉल को अगर आप उसे प्रेस करोगे तो उसकी शेप क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, ठीक है, कोई और चेंज शेप उसकी बन जाएगी। तो फोर्स क्या है कि अगर कोई बॉडी मूविंग मूव कर रही है उसे रेस्ट में लाने के लिए, ठीक है, अगर उस किसी बॉडी के डायरेक्शन चेंज करने के लिए, किसी बॉडी की शेप चेंज करने के लिए जो भी हम फोर्स लगाते हैं, ठीक है, जो भी हम जोर लगाते हैं, ताकत लगाते हैं, एनर्जी लगाते हैं, उसको आप क्या बोलते हो, फोर्स बोलते हो। और फोर्स में एक और इम्पोर्टेंट है आपका फ्रिक्शन। फ्रिक्शन क्या हमारे आसपास सभी जगह में प्रेजेंट होती है। जैसे एक बॉल है, वो फ्लोर के ऊपर आपने उस बॉल को, ठीक है, रोल डाउन कर दिया फ्लोर के ऊपर, ठीक है, मिट्टी के ऊपर, तो वो धीरे धीरे थोड़ा सा डिस्टेंस कवर कवर करने के बाद धीरे धीरे वो जाके रेस्ट में आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स वहाँ पे प्रेजेंट है। कहाँ पे, सरफेस में, जो बॉल का सरफेस है प्लस जो फ्लोर का सरफेस है, ठीक है, बॉल है प्लस फोर, वो उन दोनों में फ्रिक्शन है ना, तो वो धीरे धीरे बॉल जो वो अपने आप ही आगे जाके रेस्ट में आ जाएगी, रोल करना बंद कर देगी। इस चैप्टर में हमने फोर्स के बारे में और फ्रिक्शन के बारे में ही रीड करना है। जो आपकी फोर्स है वो हम वर्ड तो बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं हमारी डेली लाइफ में। जैसे हमने दरवाज़ा बंद करना तो हमें उसके ऊपर कोई ना कोई ज़ोर लगाना पड़ता है, फोर्स लगानी पड़ती है। अगर किसी बॉल को आपने किक करना है तो आपको उसको अच्छे से हिट करना होगा, ठीक है। जो रिक्शा चलाते हैं वो रिक्शा को खींचते हैं, मतलब वो पुल फैक्टर्स का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। स्कूल बैग को उठाते हो तो भी आपकी फोर्स वहाँ पे अप्लाई होती है, ठीक है। कोई मूविंग ऑब्जेक्ट उसे आप रोकते हो या फिर उसकी डायरेक्शन चेंज करते हो, वहाँ पे भी आपकी फोर्स लग लगती है। कोई बच्चा बाईसाइकिल चला रहा है, ठीक है, तो वो बाईसाइकिल बाईसाइकिल मूविंग में है ना, तो अगर उसने ब्रेक अप्लाई कर दिया, फोर्स अप्लाई कर दिया, तो वो क्या होगा, रेस्ट में आ जाएगा, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, एक जो आदमी है वो कार को धक्का लगा रहा है, ये बंदा उस कार को क्या कर रहा है, खींच रहा है। जो फील्डर है वो कैच कर रहा है, मतलब बॉल मूविंग में है, उसको उसने क्या कर दी, उसको रेस्ट में ले आया, ठीक है।
उसकी पोजीशन ही चेंज कर दी उसने, डायरेक्शन भी चेंज कर दी, कोई किक कर रहा है फुटबॉलर, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, एग्जाम्पल है, फोर्स की ही एग्जाम्पल है। एक्टिविटी वन में आप देख सकते हो कि टू शो आपने ये शो करना है कि ये फोर्स है वो क्या पुश है। जब आप किसी चीज़ को पुश करते हो तब भी आपकी फोर्स लगती है। कोई टेबल ले लो, टेबल के ऊपर मैच बॉक्स रख दो, नहीं तो कोई आप बुक भी रख सकते हो, कॉइन भी रख सकते हो, वो एज इट इज़ रेस्ट में ही रहेगा जितनी देर आप उसे खुद नहीं धक्का लगा। फिर धीरे से आपने क्या करना है, जैसे यहाँ पे रबड़ है तो वो रबड़ को धीरे से आप धक्का दोगे तभी वो क्या करेगी, आपने मूव फॉरवर्ड मतलब आगे जाएगी, ठीक है।